Hi guys, this is Yogin Savani, welcome to my YouTube channel. C programming language की tutorial सीरीज में आज के इस tutorial में हम लोग देखने वाले हैं functions in C language. So guys, function क्या रहता है, तो हम लोगों ने अभी तक देख लिया कि हम लोग जो हमारा कोड लिखते हैं प्रोग्राम में, तो उसको हम लोग स्टेप बाय स्टेप लिखते हैं। तो हम लोग को कभी-कभी क्या होता है, कोड का जो रिपीटेटेड आर्ग्यूमेंट है और उसको हम लोग को मल्टीपल टाइम यूज़ करना है। सपोज मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ, सपोज हमारे पास सम फंक्शन है, तो हम लोग क्या करते हैं, दो नंबर का सम कराना है मेरे को, twenty plus twenty, thirty plus forty. हम लोग कोड के अंदर क्या बार बार उसको लिखते हैं। हम लोग को अवॉइड करना है और हम लोग को जब भी सम की ज़रूरत पड़े तब हमको उसको कॉल करना है, तब हम लोग सम फंक्शन को यूज़ करेंगे, तो उसको बोलते हैं फंक्शन। सो फंक्शन का डेफिनेशन क्या है, function is a set of instruction put together to perform a specific task. मतलब कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को हम लोग एक जगह पे डाल देंगे और जब भी हमको ज़रूरत रहेगी तब उसको हम कॉल कराएंगे। तो फंक्शन को हम लोग sub routine which design for doing one specific job भी बोल सकते हैं, और a set of instruction wrap together to perform a specific task. तो ये तीन डेफिनेशन है फंक्शन के लिए। सो गाइस, फंक्शन दो टाइप के रहते हैं, एक रहता है प्री डिफाइंड फंक्शन एंड दूसरा रहता है यूजर डिफाइंड फंक्शन। तो जैसे हम लोगों ने यूज किया था प्रिंट एफ, स्कैन एफ, वो सारे प्री डिफाइंड फंक्शन है, मतलब कि हमारे लाइब्रेरी में वो फंक्शंस अवेलेबल है और उसको हम लोग यूज करते हैं, तो उसको बोलते हैं प्री डिफाइंड फंक्शन। जब भी हमको प्रिंट कराने की जरूरत रहती है तब हम प्रिंट एफ को कॉल करते हैं, उसके अंदर आर्ग्यूमेंट देते हैं, तो वो फेच करता है और उसका टास्क परफॉर्म करके उसका काम कर देता है, उसको बोलते हैं प्री डिफाइंड। वैसे ही सम, सेम हम लोग यूजर डिफाइंड हमारा हम खुद का भी फंक्शन बना सकते हैं। तो हम लोग कैसे बनाते हैं वो आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो उससे पहले हम लोग देखते हैं what are the benefits of function. So we can achieve the modularity, हम लोग अचीव कर सकते हैं, डिबगिंग इजी हो जाता है। तो मतलब कि हम लोग कॉम्प्लेक्स कोड लिखते हैं, सपोज टेन थाउजेंड लाइन और मल्टीपल ट्वेंटी फिफ्टी थाउजेंड, बहुत बड़ा कोड है हमारा, तो उसको हम लोग को डिबग करना है कि कहाँ पे प्रॉब्लम आता है, तब हमको एक हमारा कोड पूरा स्टैंडर्ड स्ट्रक्चर वे में आ जाता है, तो हम लोग को डिबग पूरा इजी हो जाता है, लेंथ ऑफ कोड भी रिड्यूस हो जाता है। जब हमको मल्टीपल टास्क परफॉर्म कराना रहता है तो हम लोग हमने उसका फंक्शन बना दिया है, तो हम लोग उसको कॉल करा देंगे और उसका काम खत्म होने के बाद हमारा कोड फिर से चालू हो जाएगा। तो उस लेंथ ऑफ कोड रिड्यूस हो जाएगी, प्रोग्राम की साइज डिक्रीज हो जाएगी and repetition of code decrease हो जाएगा। This is the benefits of function. तो हम लोग फंक्शन में तीन चीज हमको ध्यान में रखनी होती है। फर्स्ट रहती है प्रोटोटाइप, उसको बोलते हैं डिक्लेरेशन ऑफ फंक्शन। दूसरा रहता है definition of function and third रहता है फंक्शन कॉल। तो ये तीन चीज से ही हमारा पूरा फंक्शन काम करता है। तो ये तीन चीज आपको ध्यान में रखनी है। सो फर्स्ट थिंग है declaration. So declaration of function above the main function and below the header file रहता है। तो हम लोग जो hash include S T D I O dot H लिखते हैं उसके नीचे एंड मेन फंक्शन के ऊपर हमको डिक्लेयर करना रहता है फंक्शन को। उसके बाद डेफिनेशन मेन फंक्शन के नीचे रहती है और फंक्शन कॉल मेन फंक्शन के अंदर जो भी फंक्शन से हमको कॉल कराना है उसके अंदर रहता है। So this is the basic syntax of function. So first उसका रिटर्न टाइप रहता है, उसके बाद फंक्शन का नेम रहता है, देन आर्ग्यूमेंट्स रहते हैं। यहाँ पे एन नंबर आर्ग्यूमेंट हम लोग लिख सकते हैं, argument one two three four five of n number of arguments. तो चार तरीके से हम लोग फंक्शन को डिजाइन करते हैं। फर्स्ट है void function name then void. इसका मतलब क्या है, हम लोग एग्जांपल देखते हैं, वॉइड एबीसी वॉइड। तो यहाँ पे एबीसी है मेरा फंक्शन का नेम है, this is my return type and this is my argument. तो ABC is a function which takes nothing, void का मतलब है nothing and returns nothing but performing one task. मतलब वो जो भी हम जब भी एबीसी फंक्शन को कॉल करेंगे तब उसका काम करेगा और काम खत्म होने के बाद वो रिटर्न हो जाएगा, मतलब रिटर्न में कुछ भी नहीं भेजेगा। नेक्स्ट सेकंड तरीका है void function name argument one and two. तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग रिटर्न कुछ भी नहीं कर रहे, रिटर्न वॉइड है, डेफ ही मेरा फंक्शन का नाम है और इंटीजर एंड कैरेक्टर दो आर्ग्यूमेंट हम लोग पास कर रहे हैं। तो इसका मतलब है def is a function which takes two arguments, first is the integer and second is the character which returns void, that means nothing. Third है हम लोग return type function name and void. तो यहाँ पे हमारी कोई तो रिटर्न टाइम रहेगी, वो इंटीजर कैरेक्टर या फ्लोट के फॉर्मेट में रहेगी। उसके बाद मेरा फंक्शन का नाम आएगा और उसके बाद आएगा यहाँ पे वॉइड, मतलब कि नथिंग, हम लोग कुछ पास नहीं कर रहे हैं एज आर्ग्यूमेंट। तो एग्जांपल इंटीजर सम वॉइड, ये सम है मेरा फंक्शन का नाम है। तो sum is a function which takes nothing but returns integer. तो वो रिटर्न क्या कर रहा है, इंटीजर वैल्यू रिटर्न कर रहा है। Next return type function name and argument. यहाँ पे रिटर्न टाइप भी है, मतलब हम फंक्शन हमारा कुछ वैल्यू रिटर्न भी कर रहा है और कुछ आर्ग्यूमेंट्स भी ले रहा है। यहाँ पे एन नंबर ऑफ आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं। तो हम लोग एग्जांपल में देखते हैं integer mul multiplication and the arguments two arguments. तो ये मल्टीप्लिकेशन फंक्शन टू आर्ग्यूमेंट ले रहा है, two integer and as an argument. यहाँ पे दो इंटीजर आर्ग्यूमेंट ले रहा है एंड रिटर्न कर रहा है इंटीजर। सो ये चार तरीके से हमारा फंक्शन डिजाइन होता है। कोई भी फंक्शन c language का ले लो या कोई भी प्रोग्रामिंग का, ये चार तरीके से ही फंक्शन डिफाइन होता है और उसका डिजाइन होता है पूरा। सो, हम लोग एग्जांपल से देखते हैं कि किस तरीके से हम लोग फंक्शन को डिजाइन कर सकते हैं और किस किस तरीके से हम लोग फंक्शन को यूज कर सकते हैं। So let's move to the programming screen. So guys, हमारा फंक्शन का पहला प्रोग्राम है design function for printing given number into the binary format. So हम लोगों ने बाइनरी फॉर्मेट में प्रिंट कराने का प्रोग्राम पहले देख ही लिया था, बट अभी हम लोग फंक्शन के थ्रू देखेंगे। तो उसमें हम लोग पहले ले लेंगे, ये मेरा हेडर फाइल है, this is my declaration of function. So print binary ये मेरे फंक्शन का नेम है एंड उसके आर्ग्यूमेंट में इंटीजर वैल्यू जा रही है, मतलब कि जो भी नंबर रहेगा वो हम लोग पास करेंगे फंक्शन को।
और यहाँ पे रहेगी मेरी रिटर्न टाइप। तो इसी तरीके से हम लोग फंक्शन को डिक्लेयर करते हैं, उसको बोलते हैं फंक्शन डिक्लेरेशन। उसके बाद आता है इंटीजर नंबर, हमारा नॉर्मल कोड है। यहाँ पे मैंने print F enter the number scan कराया नंबर एंड यहाँ पे मैं फंक्शन को कॉल करता हूँ। तो हम लोग को मेन फंक्शन में हम लोग क्या करते हैं, फंक्शन को कॉल कराते हैं। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, फंक्शन कॉल हो रहा है यहाँ पे मेरा, तो यहाँ पे मैं नंबर को पास कर रहा हूँ। तो जैसे ही नंबर को पास कर रहे हैं तो प्रिंट बाइनरी, ये मेरा फंक्शन का डेफिनेशन है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, void print binary and integer n. तो एन है मेरा वेरिएबल नेम मैंने ले लिया है, उसके अंदर जो भी नंबर पास करेगा वो उसके अंदर स्टोर हो जाएगा। तो यहाँ पे integer i, i is equal to thirty one and thirty one time हम लूप को रोटेट कराएंगे और थर्टी बीट बाय बीट हम लोग उसको फाइंड करेंगे कि number right shifted by position and with one. ये हम लोग को पता है कि ये इस, इससे हम लोग को मिल जाएगा कि हम लोग जो देख रहे हैं वो पर्टिकुलर बीट सेट है या क्लियर है। तो हमारा बीट 31 नंबर का सेट है या क्लियर है वो प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद 30, 29 इस डिक्रीमेंट फॉर्मेट में अंटिल 0, जब तक वो 0 नहीं होगा तब तक ये लूप रोटेट होगी और बाइनरी फॉर्मेट पूरा प्रिंट हो जाएगा। तो गाइस जब भी हम लोग फंक्शन डिजाइन करते हैं तब हम लोग को फर्स्ट हमारा मेन फंक्शन लिखना है और उसके अंदर हम लोग को जो भी फंक्शन का नाम डालना है तो उसको फंक्शन कॉल कराना है। उसके अंदर हम लोग क्या आर्ग्यूमेंट डालने वाले हैं, कितनी आर्ग्यूमेंट डालने हैं वो डालना है। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप रहेगा, फंक्शन कॉल कराना है। तो जैसे ही हमने फंक्शन कॉल कराएंगे तो हमको समझ में आ जाएगा कि हम लोग को कितनी आर्ग्यूमेंट चाहिए, रिटर्न टाइप कुछ चाहिए कि नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए तो हम लोग उसको ऐसे ही ब्लैंक रहने देंगे। तो हमारा फर्स्ट हो गया फंक्शन कॉल। उसके बाद हम लोग करेंगे फंक्शन को डिक्लेयर। तो हम लोग को यहाँ पे पता चल गया कि हम लोग को कितने आर्ग्यूमेंट चाहिए, रिटर्न टाइप चाहिए कि नहीं चाहिए, नहीं चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग वॉइड लिख देंगे, देन फंक्शन नेम लिख देंगे और यहाँ पे हम लोग नॉर्मल इंटीजर है या फ्लोट है या कैरेक्टर के फॉर्मेट में हम लोग पास कर रहे हैं वो हम लोग डिक्लेयर कर देंगे। थर्ड स्टेप रहता है हमारा डेफिनेशन। तो हम लोग डेफिनेशन के अंदर लिख देंगे कि हम लोग को जैसे ही हम लोग नंबर पास कर रहे हैं तो वो एन के अंदर स्टोर हो जाएगा। तो उसके बाद यहाँ पे मेरा जो भी वर्क होगा वो एन वेरिएबल से होगा। तो यहाँ पे मेरा नंबर सपोज मैंने एंटर कराया है 10, तो ये 10 वन ये मेरा नंबर है और उसका एड्रेस है 1000 लोकेशन। जैसे ही मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ नंबर को एन, तो यहाँ पे एक नया वैल्यू बन जाएगा एन और उसका एड्रेस सपोज रहेगा 2000 एंड उसके अंदर वैल्यू स्टोर हो जाएगी 10। तो जैसे ही हम लोग इस तरीके से n is equal to number, number की वैल्यू n के अंदर स्टोर हो जाती है। सिमिलर तरीके से जब हम फंक्शन को कॉल करते हैं तब उसकी वैल्यू इसके अंदर स्टोर हो जाएगी और यहाँ पे उसका टास्क कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। उसके बाद पूरा कंट्रोल जैसे ही फंक्शन कंप्लीट होगा तो पूरा कंट्रोल नीचे वाली लाइन पे आ जाएगा और उसके बाद जो भी वैल्यू हमने लिखी होगी उसको परफॉर्म होगी। यहाँ पे हमने कुछ नहीं लिखा, रिटर्न जीरो है तो हमारा कोड टर्मिनेट हो जाएगा। तो गाइस इसी तरीके से फंक्शन वर्क करता है। So let's run this code and see the output. So this is the function one dot C dot slash A dot E X E. तो यहाँ पे मैं एंटर कर रहा हूँ नंबर टेन, तो टेन का बाइनरी यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। सो गाइस हम लोग दूसरे फंक्शन के एग्जांपल से देखते हैं कि फंक्शन किस तरीके से काम करता है। सो, यहाँ पे हमारा दूसरा एग्जांपल है design a function for printing given number into the binary format, जो हम लोगों ने लास्ट एग्जांपल देखा वही, बट उसके अंदर थोड़ा सा मॉडिफिकेशन है। हम लोग को काउंट करना है कि how many bits are set, तो हम लोग को फाइंड करना है कि उसमें से जो भी हमारा नंबर है उसका बाइनरी फॉर्मेट में कन्वर्ट करेगा और उसमें से फाइंड करना है कि कितने बिट्स सेट है। तो यहाँ पे हम लोग को क्या है कि एक काउंट वेरिएबल भी चाहिए, मतलब कि हमको कितने काउंट है वो हमको फाइंड करना है और यहाँ पे हम लोग को मेन फंक्शन के अंदर प्रिंट कराना है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग को रिटर्न टाइप की भी ज़रूरत है, तो यहाँ पे हमारा रिटर्न टाइप इंटीजर हो जाएगा। So integer print binary, then argument में भी इंटीजर आएगा। तो this is our function call and this is our function declaration. उसके बाद फंक्शन डेफिनेशन के अंदर हमारा एज पर रिक्वायरमेंट हमको कोड को चेंज करना है। प्रीवियस रिक्वायरमेंट क्या थी, हमको बाइनरी फॉर्मेट में ओनली प्रिंट कराना था, तो यहाँ पे हम लोग को देखना नहीं था वो वन है या ज़ीरो है। यहाँ पे हम लोग को देखना है कि हमारा जो बीट है उसको वन है तो वहाँ पे वन प्रिंट कराना है और उसको यहाँ पे एक काउंट को इंक्रीमेंट कराना है। तो सी यहाँ पे मैंने ज़ीरो काउंट ले लिया, जैसे ही वन आएगा तो एक से इंक्रीमेंट हो जाएगा, उसके बाद एल्स में ज़ीरो प्रिंट हो जाएगा। तो जैसे ही one one how many times आएगा उतनी बार मेरा काउंट यहाँ पे इंक्रीमेंट होगा और एट द लास्ट जैसे ही लूप कंप्लीट होगी उसके बाद यहाँ पे मैं रिटर्न सी कर रहा हूँ, मेरा काउंट रिटर्न हो जाएगा और वो काउंट वेरिएबल के अंदर यहाँ पे स्टोर हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग प्रिंट कर देंगे जो भी काउंट आएगा उसको। सो, इसी तरीके से हम लोग रिटर्न टाइप भी लिख सकते हैं। तो फंक्शन में एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है गाइस कि हम लोग एक ही बार रिटर्न लिख सकते हैं, आइदर इफ के अंदर या आइदर एल्स के अंदर या आइदर बार। मतलब कि हम लोग एक ही बार रिटर्न कर सकते हैं, हम लोग return C return D return E ऐसे नहीं लिख सकते, हम लोग एक ही बार रिटर्न कर सकते हैं। जैसे ही रिटर्न यूज़ करते हैं तो अब हमारा पूरा फंक्शन टर्मिनेट हो जाता है। तो यहाँ पे हम लोग लिख रहे हैं मेन, वो भी हमारा एक फंक्शन ही है, बट हमारा कोड वहाँ से स्टार्ट होता है। तो यहाँ पे रिटर्न जैसे ही लिखते हैं तो यहाँ पे मेरा मेन फंक्शन कंप्लीट हो जाता है। जैसे ही रिटर्न हम लोग लिखते हैं तो उसके बाद कुछ भी लिखते हैं तो वो वैल्यू परफॉर्म कभी भी नहीं होती है। हम लोग यहाँ पे वो भी एग्जांपल देखते हैं। तो सपोज मैंने यहाँ पे प्रिंट बाय लिखा है आफ्टर रिटर्न ज़ीरो, तो यहाँ पे रिटर्न बाय कभी भी परफॉर्म नहीं होगा। जैसे ही रिटर्न आया तो हमारा पूरा कोड, हमारा पूरा फंक्शन वहाँ से टर्मिनेट हो जाएगा। So let's run this code. So this is the function two dot c dot slash a dot E X C, enter the number ten. तो यहाँ पे मेरा टेन का बाइनरी प्रिंट हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे काउंट टू आएगा। तो यहाँ पे प्रिंट बाय प्रिंट नहीं हुआ। जैसे ही हम लोग रिटर्न के बाद कुछ भी लिखते हैं तो वो परफॉर्म नहीं होता है, वहाँ पे मेरा फंक्शन टर्मिनेट हो जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों ने दो चीज़ यहाँ पे सीखी कि यहाँ पे फर्स्ट चीज़ कि हम लोग जब भी रिटर्न लिखते हैं तो उसके बाद वाला कोड वर्क नहीं करता है, फंक्शन वहाँ से टर्मिनेट हो जाता है। एंड सेकंड, एक ही बार हम लोग रिटर्न लिख सकते हैं। सो गाइस, आई होप कि आपको फंक्शन समझ में आ गया होगा। सो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि call by value and call by reference क्या रहता है फंक्शंस के अंदर।